नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। कल bihar का बजट पेश हो गया। आपको बता दें कि पचहत्तर हजार पुलिसकर्मियों की बहाली को लेकर बजट में स्वीकृति दी गई। आपको बताएं कि पिछले साल दिसंबर में ही आ, पुलिस विभाग में एक लंबे चौड़े बहाली को लेकर कैबिनेट से अप्रूवल मिला था और उसके बाद से युवा जो है, जो पुलिस की तैयारी करते हैं, वो नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे थे। लेकिन हमने आपको कुछ दिन पहले ही एक इंटरव्यू दिखाया था रहमान सर का, जिसमें उन्होंने कहा था कि बजट पेश होने के बाद नोटिफिकेशन आएगा। होली से पहले bihar में पुलिस बहाली, दरोगा बहाली को लेकर एक लंबा चौड़ा नोटिफिकेशन आएगा, बस आप बजट का इंतजार करें। और कल बजट में वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी जो हैं, उन्होंने पचहत्तर हजार पुलिस के भर्तियों का प्रावधान किया बजट में और उसके लिए उन्होंने अनुशंसा की बजट में पैसे को लेकर। तो अब जो है, अब संभावनाएं बन रही हैं कि बहुत जल्द नोटिफिकेशन आएगी। इसके साथ साथ हम सरकार लेवल पर देख लें तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कुछ दिन पहले ही एक पुलिस के सभा में थे और उन्होंने डीजीपी, गृह सचिव, मुख्य सचिव और सीएसबीसी के अध्यक्ष को खड़ा कराया और कहा कि आप बहाली को जल्दी कराएंगे ना तो जो भी अड़चने थी, जैसे कि कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया, बजट में भी चर्चा हो गई, सीएजी के पास बहुत पहले ही इन बहालियों को लेकर आवेदन जा चुका है, तो अब संभावनाएं जताई जा रही हैं कि bihar में दरोगा और सिपाही की सिपाही की बहाली को लेकर बहुत जल्द कार्रवाइयां शुरू हो जाएंगी। इस तरह भी हमने आपको बताया था कि पुलिस मुख्यालय लेवल पर और जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके लेवल पर इन बहालियों को मूर्त रूप देने के लिए कार्रवाइयां चल रही हैं। लेकिन सबसे बड़ा बात है कि जब इतना बड़ा बहाली होता है तो उसके लिए बजट का अप्रूवल जरूरी होता है और कल बजट में इसे अप्रूवल दे दिया गया है। यानी कि bihar में एक साल में पचहत्तर हज़ार पुलिस का जो विभिन्न चरणों में होना है उनके लिए अपनी सहमति दी दे दी गई है। आपको बता दें कि bihar police दरोगा में जो बताया जा रहा है कि ढाई हज़ार के आसपास बहाली आएगी, सिपाही संवर्ग में दस हज़ार के आसपास बहाली आएगी, खान जो खनन से संबंधित जो सब इंस्पेक्टर होते हैं उनकी बहाली होगी, मद्य निषेध में सब इंस्पेक्टर की बहाली होगी। फिर से डायल एक सौ बारह ई आर एस एस यानी कि इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम जो है उसमें काफ़ी लंबा चौड़ा बहाली होना है।
और ये सिपाही संवर्ग में है, चालक सिपाही संवर्ग में है, एएसआई संवर्ग में है और सब इंस्पेक्टर संवर्ग में है, जिनमें सब इंस्पेक्टर, चालक सिपाही और सिपाही की भर्ती जो है वो सीधी नियुक्ति के द्वारा होने वाली है, जहां पर युवाओं को मौका मिलेगा, प्रतियोगी परीक्षा होंगे, फिजिकल टेस्ट होंगे, उसके बाद इनको बहाल किया जाएगा। आपको बता दें कि बिहार सरकार जो है पुलिस बहाली को लेकर काफ़ी तत्पर है और मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि राजगीर के अलावा भी आप ट्रेनिंग सेंटर को बनाएं और वहां भी जल्द से जल्द कार्य करना शुरू करें ताकि जो भी बहालियां होंगी उनकी प्रशिक्षण जो है वो समय से पूरा हो पाए। तो अब आपको बता दें कि जो जितने भी युवा हैं अब जो दरोगा या पुलिस की नौकरी में जाना चाहते हैं उसके लिए तैयारी कर रहे हैं, अब उल्टी गिनती शुरू हो गई है। आपका नोटिफिकेशन बहुत जल्द जारी किया जाएगा, होली से पहले आ जाए या होली के तुरंत बाद आ जाए, लेकिन मार्च में अब संभावनाएं पूरी बन गई हैं क्योंकि सरकार भी काफ़ी तत्पर है। आप देख रहे हैं कि जो रोजगार है उसको लेकर कितनी बातें चल रही हैं। शिक्षक के बाद सबसे ज़्यादा बहाली पुलिस विभाग में ही होने वाली है और पुलिस विभाग की बहाली सरकार के लिए काफ़ी एक पॉजिटिव होता है, जिसे सरकार चुनाव में या सभी जगह ये बताती है कि हमने इतने पुलिसकर्मियों की बहाली की। तो हम भी इंतजार कर रहे हैं कि कब आयोगों के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, जो भी प्रावधान होंगे उसके, जो भी नियम होंगे सब आपको हम बताएंगे। और आशा करते हैं कि मार्च में बिहार में जो पुलिस की तैयारी करते हैं उनके लिए बहुत ही बड़ा बहाली आएगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि सबसे पहले और सबसे सटीक खबरें जो हैं रोजगार से संबंधित हम आपको देते रहे हैं और आगे भी देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।